ये हैं भारत के सबसे खूबसूरत Railway स्टेशन जो विदेशियों को भी अपनी ओर आकर्षित करते हैं। नंबर नौ, दूधसागर Railway स्टेशन। प्रकृति के लिए अगर भारत का कोई भी Railway स्टेशन जाना है तो वो है दूधसागर। Railway स्टेशन की लेफ्ट ओर दूधसागर झरना है। इस विशाल झरने के बीच से निकली ट्रेनें इस जगह का नजारा ही बदल देती हैं। अगर आप यहाँ वाटरफॉल वाली ट्रेन में सफर करने आ रहे हैं तो ये अनुभव कभी न भूलने वाला होगा। दूधसागर पहुंचने से पहले आप भी ट्रेन की दोनों तरफ की ढलानें देख लें। ये नजारा अद्भुत है। मिल्क सागर आने का सबसे अच्छा समय है बारिश का मौसम। जब आसपास होता है तो सभी कुछ हरा भरा होता है और ट्रेन से दृश्य भी बहुत शानदार होते हैं। नंबर आठ, Chennai central railway station. Chennai railway station को दक्षिण भारत के द्वार के नाम से भी जाना जाता है और दक्षिण भारत में यात्रा कर रहे यात्रियों के लिए यह एक महत्वपूर्ण Railway स्टेशन है। चेन्नई का Railway स्टेशन 143 साल पुराना है। भारत में आपको तीन पुराने Railway स्टेशन ढूंढने से ही मिलेंगे। इस स्टेशन को हेनरी इरविन के नाम से जाना जाता है। यह एक पुराना Railway स्टेशन ही क्यों ना हो, पर यह आज भी नया सा लगता है। नंबर सात, Coonoor railway station. Coonoor railway station इस शहर को पूरे देश से जोड़ता है और यहाँ आने वाले यात्रियों को तमिलनाडु के नीलगिरी मियामी के इस हिल स्टेशन में ले जाता है। यह railway station Nilgiri mountain railway का एक हिस्सा है जो विश्व प्रसिद्ध है और एक हेरिटेज ट्रेन नेटवर्क माना जाता है। कई शहरों से यूटी जाते हुए बीच में कुन्नूर एक महत्वपूर्ण Railway स्टेशन है। नंबर छह, त्रिवेंद्रपुरम Railway स्टेशन। पूरे केरल का सबसे बड़ा और सबसे व्यस्त Railway स्टेशन तिरुवनंतपुरम सेंट्रल है। इस Railway स्टेशन की भव्यता हवाई अड्डा से कम नहीं है। यह 1931 में यहां पर क्रिएट किया गया था और तब से लगातार सरकार इसकी देखभाल इसकी कर रही है। यही कारण है कि आज भी इस इमारत को केरल की सबसे खूबसूरत इमारत माना जाता है। नंबर पांच, कटक Railway स्टेशन। ओडिशा में कटक Railway स्टेशन अपनी तरह का पहला Railway स्टेशन है। यह Railway स्टेशन बरबटी किले की नकल में बनाया गया है। बारबटी किले के बारे में जाने जानकारी तो आपको बता दें कि यह फोर्टीन सेंचुरी में पूर्वी गंगा साम्राज्य कलिंग में बनाया गया था। तब से यह किला ओडिशा की शान है। कटक का यह Railway स्टेशन भारत का सबसे जुड़ा Railway स्टेशन है। नंबर चार, बनारस जंक्शन। बनारस के लिए पहली बार हीरा से ट्रेन दिसंबर अठारह में चली थी। गंगा के साथ छोटी पहाड़ियों के बीच से इस ट्रेन के लिए यही रास्ता समझा गया, क्योंकि उस समय भारत में बहुत पुराने रेलवे इंजन होते थे। बनारस का Railway स्टेशन गंगा के किनारे पर बनाया गया। जब आप इस Railway स्टेशन से बाहर जाते हैं तो यह कोई भव्य मंदिर सा दिखाई देता है। इस इमारत के ठीक ऊपर एक बड़ा सा चक्र भी स्थापित किया गया है। इस चक्र में हमेशा रंग बिरंगी लाइटें रहती हैं। नंबर तीन, घुम Railway स्टेशन। घुम Railway स्टेशन भारत और दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे स्टेशनों में एक है। ये Railway स्टेशन दार्जिलिंग से सात किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पर अब सिलीगुड़ी से आने वाली ट्रेन नहीं चलती है, बल्कि डिजिटल अनुभव के लिए दार्जिलिंग से दिन में कई बार रोज एक टॉय ट्रेन चलती है। यह यात्रियों को पौराणिक कथाओं से हिमालय दर्शन करवाती है और घूमने वाले Railway स्टेशन पर भी रुकती है, जो कि Railway स्टेशन के साथ ही है। नंबर दो, Kanpur railway station. Kanpur railway station को भारत का न सिर्फ एक बड़ा बट सबसे व्यस्त रेलवे स्टेशन भी माना जाता है। ये भारत के चार केंद्रीय रेलवे स्टेशनों में से एक है। यह एक पुराना रेलवे स्टेशन है जो 1928 में बनाया गया था। इस रेलवे स्टेशन के वास्तुशिल्प की प्रेरणा भी लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन से ली गई थी। नंबर एक, चारबाग स्टेशन। इन सुंदर रेलवे रेलवे की सूची में सबसे पहले आता है लखनऊ का चारबाग रेलवे स्टेशन। ये ब्रिटेन के समय की एक भव्य इमारत है जो बाहर से छोटी, अंदर से बेहद ही सुंदर है। कहते हैं इसकी वास्तुकला में आपको मुगलिया, राजपूत और काल की संस्कृति की झलक मिलेगी। अगर आपको इस रेलवे स्टेशन पर कभी ऊपर से देखने का मौका मिलता है तो यह शतरंज की बिसात जैसी दिखती है और लंबे लंबे खंबे और नीचे बने हुए गुंबद शतरंज की खिलाड़ियों जैसी दिखती हैं। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।